आप सभी लोगों ने ये न्यूज़ तो ज़रूर सुनी होगी कि Manipur में दो कुकी समाज की लड़कियों को बिना कपड़ों के सरेआम रास्ते पे सबके सामने घुमाया गया और आफ्टर then उनके साथ बैरिंग यानी कि सामूहिक बलात्कार किया गया, वो भी सबके सामने। और इस न्यूज़ को लेकर अभी ट्विटर पे, यूट्यूब पे, न्यूज़ चैनल पे सभी तरफ सभी लोगों का और मंत्रियों का प्रतिक्रिया यानी कि कमेंट्स और सहानुभूति देखने को मिल रहा है। लेकिन आखिर ये कौन लोग हैं जिन्होंने ये घिनौना काम को किया है और उस काम को करने के समय में जो वहाँ के लोकल लोग थे उन्होंने उनको क्यों नहीं रोका, और साथ ही वहाँ पे जो पुलिस डिपार्टमेंट थी वो उस समय क्या कर रही थी? क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता होगा कि ये जो वायरल वीडियो है ये कल परसों का है, तो मैं आप सभी को ये बात पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये जो वायरल वीडियो अभी सभी के न्यूज़ चैनल पे सबके सामने चल रही है ये बिल्कुल भी कल परसों का नहीं है। ये इंसिडेंट मई मंथ का चार तारीख को हो चुका है। जी हाँ, आप लोगों ने सही सुना, ये ऑलरेडी मई मंथ के चार तारीख को हो चुका है और इसको कंफर्म किया है वहां के पुलिस डिपार्टमेंट ने, जिसको आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और हाँ, इसके ऊपर मैं आगे डिटेल में बात जरूर करूंगा। और साथ ही इस गंभीर समय में हमारी देश की सरकार क्या कर रही है और इस मैटर को हम लोगों को इतना ज्यादा सीरियसली क्यों लेनी चाहिए, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे।
Indian state of Manipur after a video showing two being assaulted by a crowd went viral.
జాతుల మధ్య ఘర్షణలతో వణికిపోతున్న Manipur లో మహిళలను నగ్నంగా ఊరేగించిన ఘటన మే నాలుగున చోటు చేసుకుంది.
Manipur ରେ ଦୁଇ ଜଣ ମହିଳାଙ୍କୁ ଉଲଗ୍ନ କରି ଚଲାଇବା ଘଟଣାରେ ମୁଖ୍ୟ ଅଭିଯୁକ୍ତକୁ।
शर्मसार कर देने वाली है। एक महिला को नग्न करके घुमाया जाता है, उसके साथ यौन हिंसा की जाती है और आरोप एक समुदाय दूसरे समुदाय पर लगाता है।
सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं अल्विन और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल चैनल, जिस चैनल पे आपको कई सारे entertainment videos and personal blog के साथ साथ इंफॉर्मेशन भी मिलती है। तो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले आप लोगों को ये चीज क्लियर बता देना चाहता हूं कि what is going on in Manipur and why. Manipur में काफी सारे ट्राइब्स हैं जिनमें से 53% से ज्यादा मैथी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और बाकी के जो रेस्ट ट्राइब्स हैं उनमें सबसे ज्यादा यानी कि मेजोरिटी में कुकी और नागा कम्युनिटी के जो ट्राइब्स हैं वो लोग आते हैं। Manipur का जो जियोलॉजिकल पैटर्न है वो थोड़ा सा यहाँ के मुकाबले अलग है। वहां पे पूरी तरीके से पहाड़िया एरिया है, जिसमें से जो समतल एरिया है उसमें रहते हैं मैथी लोग और साथ ही जो बाकी के ट्राइब्स हैं वो लोग रहते हैं पहाड़िया एरिया में। अब वहां का जो मेन पॉलिटिकल पावर कह ले या फिर जो गवर्नमेंट के लेजिस्लेटिव संभालते हैं उसमें मेजोरिटी के तौर पे मैथी कम्युनिटी के लोग डोमिनेट करते हैं। अब Manipur में ये जो प्रोटेस्ट वगैरह हो रही है ये मैथी लोगों के बीच और बाकी के जो ट्राइब्स हैं उनके बीच में हो रही है। Manipur के जो ट्राइब्स हैं उन्हें शेड्यूल्ड ट्राइब यानी कि एसटी कैटेगरी का स्टेटस मिला हुआ है, जिसकी वजह से उन्हें अपने स्टेट में काफी सारे चीजों में राहत या फिर सब्सिडी मिलती है, जैसे कि एजुकेशन, गवर्नमेंट जॉब और land purchase and home building में बहुत सारा हेल्प होती है, जो कि मैथी कम्युनिटी के लोगों को नहीं मिल पाती due to they are not belong from ST community. अब मैथी कम्युनिटी के लोगों का ये कहना है कि ये जो ट्राइब्स लोग हैं उनका जो पॉपुलेशन ग्रोथ है ये इतना ज़्यादा कैसे बढ़ जा रहा है, और ये चीज़ नेचुरली तो पॉसिबल नहीं है, और इसका रीज़न वो लोग मानते हैं और उनके हिसाब से ये जो ग्रोथ है वो इलीगल इमिग्रेंट्स के द्वारा ही हो सकता है, जो कि Manipur के इंटरनेशनल बॉर्डर से लगी हुई म्यांमार देश से आते होंगे। और अगर ऐसा ही होता रहा तो मैथी कम्युनिटी के लोग अपने ही स्टेट में, अपने ही एरिया में एक माइनॉरिटी के तौर पे रह जाएंगे और बाकी ट्राइब्स लोग मिलके हम लोगों को दबा देंगे। फॉर दिस रीजन मैथी लोगों ने ईयर 2012 में Manipur हाई कोर्ट में एक पिटिशन फाइल किया कि हमें भी एसटी कम्युनिटी का स्टेटस मिले ताकि स्टेट में इक्वलिटी बढ़े और हमें भी अच्छा एजुकेशन, गवर्नमेंट जॉब और लैंड वगैरह परचेस करने में, होम बिल्डिंग करने में सरकार के तरफ से सब्सिडी मिले और हम लोग अपना कम्युनिटी को एक्सपैंड कर सके, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। इसी पर Manipur के हाई कोर्ट ने 20 अप्रैल 2023 को स्टाफ गवर्नमेंट ऑफ Manipur को डायरेक्ट किया कि मैथी कम्युनिटी के एसटी डिमांड को कंसिडर किया जाए और यूनियन गवर्नमेंट को इसके रिगार्डिंग एक रिकमेंडेशन भेजा जाए। और ये न्यूज़ सुनने के बाद बाकी के जो ट्राइबल्स लोग थे वो लोग काफी ज्यादा डर गए और अगर मैथी कम्युनिटी को, जो कि ऑलरेडी मेजोरिटी में है, उनको अगर शेड्यूल्ड ट्राइब का स्टेटस मिल गया तो वो लोग हमारे जमीनों को हड़प लेंगे और साथ ही साथ हम लोगों को यानी कि ट्राइबल्स लोगों को अपने ही घर से, अपने ही जमीन से इलीगल इमिग्रेंट्स के नाम पे भगा देंगे या फिर मार डालेंगे। और इसी बात को साबित करते हुए 11 अप्रैल 2023 को सरकार के तरफ से, जिसमें ऑलरेडी मेजोरिटी में मैथी कम्युनिटी के लोग बिलोंग करते हैं, और उन्होंने ये कहकर तीन चर्चेस को पूरी तरीके से डेमोलिश कर दिया कि ये इलीगल चर्चेस है। भला चर्चेस भी इलीगल होते हैं? और इसके अगेंस्ट में न्यूज फैलाया गया कि 28 अप्रैल 2023 को सभी ट्राइब्स के लोगों ने मिलकर चूराचंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट के एक जिम फैसिलिटी को आग लगा दिया, जिसका इनागुरेशन Manipur के सीएम एन बीरेन सिंह करने वाले थे। और इस इंसिडेंट के बाद तुरंत वहां पे Section 144 लगा दिया गया और ये चीज कहा गया कि stopping disinformation and rumours through various social media platform and they completely block internet service on that area. और यहीं पे आया मेन बात, इंटरनेट किसने बंद किया? आपने, यानी कि गवर्नमेंट ने। वहां पे जो गवर्नमेंट है उसमें कौन मेजोरिटी में है? मैथी कम्युनिटी के लोग। और आज जो आप न्यूज वगैरह सुन रहे हैं या फिर देख रहे हैं वो कब का इंसिडेंट है? मई 2004 को। और आपको ये न्यूज कब मिला? 19 जुलाई को। मतलब कितना दिन समझ रहे हैं ना, 4 मई को इंसिडेंट हुआ, जबकि 3 मई से ही ये जो प्रोटेस्ट चल रहा है वो स्टार्ट हुआ है और अभी 19 जुलाई को आप लोगों को ये सारा न्यूज़ पता चल रहा है, मतलब 48 डेज के बाद आप लोगों के सामने, सबके सामने ये जो न्यूज़ है आई है। मतलब जो Manipur में गवर्नमेंट अभी है, ये साफ-साफ दिख रहा है कि लॉ का और पॉलिटिकल पावर का बिल्कुल पूरी तरीके से मिसयूज किया गया है और गलत इंफॉर्मेशन के नाम पे आप लोग ट्राइबल लोगों के साथ क्या-क्या गलत-गलत हरकतें कर रहे हैं, क्या-क्या घिनौने हरकतें कर रहे हैं, ये सब किसी को पता ना चले। बस आपका यही मोटिव था इंटरनेट बंद करने का। और हाँ, ये जो वीडियो अभी सब तरफ लीक हो गया है और वायरल हो रहा है, जितने भी सारे न्यूज़ चैनल पे इसी के बारे में चर्चा हो रही है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लोग इसी के बारे में बात कर रहे हैं, हर घरों में यही सब बातें हो रही है। लेकिन इस वीडियो को आखिर लीक कहाँ पे किया गया और कौन सा प्लेटफॉर्म था जिस पे ये वीडियो वायरल हुआ और सबके पास ये न्यूज स्प्रेड हुआ, वो था ट्विटर। एंड यस, आप लोगों को यकीन नहीं होगा, ये जो गवर्नमेंट अभी है उन्होंने ट्विटर को ये कहकर बैन करने की धमकी दी कि आपने मिस इंफॉर्मेशन कैसे फैलाया। और इस बात का मतलब ही यही है कि आप पूरे के पूरे देशवासी को एक नंबर का बेवकूफ समझते हैं। जितने भी सारे ट्राइबल लोग हैं, जितने भी सारे आदिवासी लोग हैं और जितने भी सारे हमारे जैसे लोग हैं, सभी को आप लोग ना मूर्ख समझते हैं। हम लोग ना सबके सब बेवकूफ हैं। और आपके ही गवर्नमेंट के वजह से वहां पे जो न्यूज रिपोर्टिंग जो चैनल सब है, जितने भी सारे न्यूज रिपोर्ट करते हैं, वो लोग भी केवल और केवल आपका ही दुख और आपका ही रोना पूरी दुनिया को सुना रहे हैं कि भाई हम लोगों को तो सबके साथ मिल के रहना था, हम लोग सभी के साथ मिल के प्रेम में रह रहे थे और हम लोग अपना जमीन को, हम लोग अपना देश को बचा रहे थे। ये जितने भी सारे इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उन लोगों को भगा के, उन सभी को हटा के हमारा देश की सुरक्षा कर रहे थे और सारे इलीगल चर्चेस को तोड़ के हम लोग बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। ये सब चीजें आपके न्यूज में दिखाया जा रहा है, लेकिन क्या ये सच है? और हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों से एक छोटा सा सवाल है। सपोज करिए कि आप लोग दिन भर काम करके थके हारे अपने घर में आते हैं, वहां पे आपके बच्चे, आपकी वाइफ और आपके बूढ़े माता पिताजी के साथ आप लोग खाने के लिए जस्ट बैठते हैं, तभी आपको दूर से हजारों लोगों का चिल्लाने का आवाज सुनाई देता है। और जैसे ही आप उस आवाज की ओर अपना सिर को घुमाते हैं, उसी वक्त आपके घर में बहुत सारी कांच के बोतलें जलती हुई फेंकी जाती है और वहीं देखते देखते केवल 10 सेकंड के अंदर में ही आपका पूरा का पूरा घर जलने लगता है और आप वहां पे कुछ कर भी नहीं सकते हैं क्योंकि पूरा का पूरा घर में आग फैल चुका है। अभी आप जैसे तैसे करके अपने बच्चों को, अपने वाइफ को, अपने बूढ़े माता पिताजी को लेके बचा के जलती हुई सामानों से, जलती हुई दीवारों से बच के आगे की ओर बढ़ते हैं। और जैसे ही दरवाजे के पास पहुंचने वाले होते हैं, आपके मन में बस यही होगा कि भाई प्लीज कोई बाहर से मदद कर दे, या फिर मैं अपने पड़ोसी के पास जाऊं जहां पे मैं अपने फैमिली को सेफ रखूं और अपना घर को जलने से बचा सकूं, कम से कम पानी डाल के या फिर कुछ करके हमारे घर को बचा सकूं। लेकिन जैसे ही आप दरवाजे के बाहर निकलते हैं, आप जहां तक देख सकते हैं, आपके पड़ोसी के घर, आपकी आंखें जितनी दूर तक देख सकती है ना, वहां तक सबका घर, सब कुछ जितना भी सराउंडेड माहौल है, सारे के सारे आग में झुलस रहे हैं। बहुत सारे लोगों का चिल्लाना, सभी का रोना, आग में सबको जल रहा है, ये सब चीजें आपको देखने को मिलती है। और अचानक कई सारे लोग आपके सामने आकर आपकी बूढ़ी माँ को मार डालते हैं, वहीं पे काट डालते हैं। और आप लोग उस टाइम क्या करेंगे बताइए, क्या होगा आपका बताइए। और हाँ, ये जो चीजें हैं वो वहां के एक फैमिली के साथ हुआ है और वो लोग जैसे तैसे करके वहां से भागे हैं और उनके घर के ठीक पास में ही एक जंगल रहता है, तो उस जंगल में वो लोग भागते हैं। आफ्टर सम टाइम उनको वहां पे कुछ पुलिस फोर्स मिलते हैं जिस पे वो लोग ट्रस्ट करके उनके पास चले जाते हैं और वो लोग सोचते हैं कि इस समय में पुलिस स्टेशन के अलावा कोई भी जगह सेफ नहीं हो सकता है। तो वो लोग क्या करते हैं, पुलिस वाले लोगों के साथ सेफ रहेंगे बोल के उनके साथ पुलिस स्टेशन को जाने के लिए रवाना हो जाते हैं। वहीं जब वो लोग पुलिस स्टेशन से केवल दो किलोमीटर दूर होते हैं, तभी अचानक से जो मैथी लोगों का कम्युनिटी है वहां से आठ सौ से हजार लोग उनके सामने आ जाते हैं और उन्हें पुलिस के हाथों से छीन के ले जाते हैं। और यही छीना झपटी में उनके जो पिताजी होते हैं, जिनका उम्र छप्पन ईयर होता है, उनको तो वहीं पे ही स्पॉट पे ही खत्म कर डालते हैं। और जब उसके हस्बैंड ने ये सब चीजें होने से रोकना चाहा तो उसको भी एकदम तड़पा तड़पा के खत्म कर डालते हैं। और बाकी जो बचे उनकी बेटी और उनकी वाइफ, यानी कि दो लेडीज, दो वुमेन, जिसका न्यूज अभी आप लोग सुन रहे हैं, उनके साथ बहुत ही ज्यादा घिनौना काम करते हैं। उनको लेकर बिना कपड़ों के पूरा के पूरे गांव में जितने भी सारे रास्ते हैं उसमें घूम रहे हैं और पता नहीं क्या क्या अपने लैंग्वेज में चिल्ला रहे हैं, मुझे तो समझ में नहीं आया। उनके साथ इतना बदसलूकी कर रहे हैं, पूरा कैसे कैसे टच कर रहे हैं, उनको क्या क्या चीजें बोल रहे हैं। छी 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 छी, कैसे लोग हैं यार, पता नहीं अच्छी। और इतना बस नहीं, ये चीजें करने के बाद भी उनका मन नहीं भरा तो वो लोग उन्हीं आठ सौ से हजार लोगों के सामने ही मिलकर वो जो लेडीज होती है, जो वाइफ होती है, उसका सामूहिक बलात्कार तक कर देते हैं। लेकिन उसी वक्त वहां के जो लोकल लोग होते हैं वो लोग जैसे तैसे करके उनको छुड़ा के वहां से भगा के उनको सेव करके हटा लेते हैं। और ये इंसिडेंट कब हुआ है? फोर्थ मई को, वो भी पुलिस लोगों के सामने से बच्चे लोगों को, लेडीज लोगों को उठाया गया और ये सारे चीजें किया गया। लेकिन तब भी इसका जो कंप्लेंट है, एफआईआर है, वो नहीं हो पाया और वो हुआ है इक्कीस जून महीने को, वो भी तब जाके जब उस विलेज के मुखिया ने उनके पास जाके कंप्लेन किया, तब जाके उन्होंने एफआईआर डाला और तब जाके उन्होंने इसकी आगे की कार्रवाई शुरू की। और पुलिस डिपार्टमेंट का खुद से ये कहना है कि due to communal tension the case could not be reported in time. What do you mean by not reported in time? आपके सामने से तो वो लोग लेके गए, आपके ही जो पुलिस फोर्स वहां पे अवेलेबल थे उनके ही हाथों से उन्हें छीन के लेके गए सब लोग, और ये सारा कारनामा हुआ। और आप लोग क्या बोल रहे हैं, due to some communal tension, है ये कोई बात हुआ? और अभी तक नो रेस्पॉन्स। और अब जाके 19 जुलाई को जब ये न्यूज सब तरफ वायरल हो रहा है, सब तरफ स्प्रेड हो रहा है, तब जाके बहुत सारे बड़े बड़े लोग, बहुत सारे कम्युनलिस्ट और बहुत सारे नेता लोग अपना दुखड़ा गा रहे हैं कि भाई मुझे बहुत ही ज्यादा खराब लगा इस वीडियो को देख के, ये जो इंसिडेंट है इसको देख के मेरे गले से तो खाना नहीं उतर रहा है, मैं रात को सो तक नहीं पा रही हूँ, I am very very sorry Manipur, आपके साथ ये जो भी हुआ ये बहुत ही ज़्यादा गलत हुआ, हम लोग आपके साथ हमेशा है। ये जो फालतू चीज़ें आप लोग जो ट्विटर पे लिखते हैं ना, हाँ ये जो बोलते हैं ना आप लोग न्यूज़ चैनल पे जाके, ये सब चीज़ें ना बेकार है। क्या है, पूरी की पूरी तरीके से बेकार है। जरा एक बार सोच के तो देखिए, 4 मई को ये इंसिडेंट हुआ, 19 जुलाई को ये वीडियो वायरल हुआ और आज 20 जुलाई है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। जरा एक बार सोच के देखिए, ये जो 3 महीने का समय है इसमें क्या केवल 2 महिला, बहन, बेटी, माँ, बीबी, यही लोग के साथ ऐसा हुआ होगा? एक बार सोच के तो देखिए कि आखिर इतने समय में कितने सारे ऐसे लोग होंगे जिनके साथ ये इंसिडेंट हुआ होगा और बार बार होता रहेगा आपकी आंखों के सामने, तो आप लोग कैसे रहते होंगे? एक बार सोच के देखिए कि उन लोगों के साथ में कैसे कैसे चीजें हो रही है और वो लोग क्या क्या चीजें देख रहे हैं। और वहीं गवर्नमेंट ये सारी बातों को छुपाना चाहती है, इसीलिए क्योंकि वो तो हम लोगों को सब कोई को बेवकूफ समझती है ना। जितने भी सारे ट्राइबल्स हो गए, आदिवासी लोग हैं, जितने भी सारे हमारे जैसे लोग हैं, उन सभी को तो बुड़बक समझते हैं ना, इसीलिए तो वो लोग इन सारी चीजों को छुपा रहे थे। लेकिन इसमें केवल Manipur के गवर्नमेंट का दोष बिल्कुल भी नहीं है, इसमें हमारा इंडियन जो गवर्नमेंट की लापरवाही के वजह से और जानबूझकर हमारे जैसे ट्राइबल लोगों को कैसे यहां से हटाए और कैसे अपना राज लेके आए, कैसे अपना राज चलाए, कैसे दूसरों से यानी कि फॉरेन वाले से जितने भी सारे बैंक है उन सभी में से हम लोगों के नाम पे, हमारी एजुकेशन और हमारी डेवलपमेंट के नाम से कैसे पैसा लोन लेके आए और अपना जो बड़ा बड़ा महंगा महंगा बिल्डिंग है उसको ठोके, उसको बनाए और बाहर जाके विदेशों में घूमे और अपना लाइफ को एकदम मजे से जिए। और हम लोग हम लोगों को तो लोग भगाना चाहता है ना, यही तो उनका मेन पॉइंट है, यही तो उनका मेन रीजन है जिसकी वजह से ये सारे जो झगड़े होते हैं ये सब स्टार्ट होती है, क्योंकि वो लोग चाहते हैं कि जितने भी सारे निचले स्तर पे जितने भी सारे लोग हैं ना उन सभी को आपस में झगड़ा कर दो और हम लोग सारा का सारा फायदा उठाएं। यही जो हमारा गवर्नमेंट है इसका सोच ऐसा ही है। और हाँ, मैं बता देता हूँ, यहाँ पे मैं किसी एक गवर्नमेंट के बारे में या फिर एक पॉलिटिकल पार्टी के बारे में बिल्कुल भी नहीं बोल रहा, क्योंकि यहाँ पे जितने भी सारे पॉलिटिकल पार्टीज है ना, चाहे वो हम लोगों के सामने दिखावा करे कि भाई हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं, न्यूज में जाके बोल रहे हैं, हम लोग ये जाके प्रधानमंत्री से ये दरख्वास्त करेंगे, हम लोग पार्लियामेंट में जाके ये दरख्वास्त करेंगे, ये सारे के सारे चीजें ना एक नंबर का झूठा और पूरा घटिया दावा है, जिनको आप लोग प्लीज, मैं हाथ जोड़ के बोल रहा हूँ, इन सारे दावाओं के ऊपर ना बिल्कुल भी यकीन ना करें। ये जितने भी सारे पॉलिटिकल पार्टी के नेता लोग जो भी लोग हैं ना, ये सब के सब साले चोर होते हैं और कैसे पैसा खाएं यही उनका मेन मोटिव होता है। इसके अलावा कुछ भी नहीं, ये लोग आपको कभी भी हेल्प नहीं करेंगे। और हाँ, जितने भी सारे न्यूज़ रिपोर्टर लोग हैं वो लोग तब क्या कर रहे थे जब ये सारे इंसिडेंट धीरे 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 आगे को बढ़ रही थी, धीरे धीरे इस पे जो माचिस मारा जा रहा था, जितने भी लोग आके इसमें केरोसिन डाल रहे थे, ये जो आग है उसको भड़का रहे थे, उस टाइम आप लोग क्या कर रहे थे? जब ये सब चीज़ें ऑलरेडी सब लोगों के सामने वायरल होने लगी तब आप लोग न्यूज़ वाले लोग आके ये भाई देखो Manipur में ऐसा हो रहा है, वहाँ के लोग ऐसे कर रहे हैं, वो लोग ऐसे हैं, वो लोग ऐसे व्यवहार कर रहे हैं दूसरों के साथ, ये सब चीज़ें क्यों दिखा रहे हैं? इससे पहले आप लोग क्या कर रहे थे? घर में चुपचाप शांति से सो रहे थे? हाँ, मैं सभी न्यूज़ चैनल वाले लोगों को तो ये नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग असली में मेहनत कर रहे हैं और जो चीज़ें सच्चाई है ना उसको दिखा रहे हैं। लेकिन बाकी जो सारे न्यूज़ चैनल वाले लोग हैं ना, वो लोग केवल ही केवल अपने टीआरपी के लिए और अपना फेक जो न्यूज़ होते हैं ना उसको दिखाने में लगे हुए हैं। तो प्लीज़ सुधर जाइए, अभी भी टाइम है, सुधर जाइए, वरना बहुत पछताएंगे। और हाँ दोस्तों, मैं ये भी मानता हूँ कि मोदी जी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं और एज ए प्राइम मिनिस्टर उनके लिए बहुत सारे काम ऑलरेडी पेंडिंग में रखे हुए रहेंगे जिसको कि उनको करना होगा, और बहुत सारे रिक्वेस्ट, बहुत सारे झंझट, बहुत सारे कामों का भार उनके कंधों पे रखा हुआ रहेगा। लेकिन अगर ये बात सच है, और हाँ मैं आपको ये भी अच्छे से बता दूं कि जो Manipur है उसमें जो गवर्नमेंट अभी रूलिंग में है, उस पे जो पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट चला रही है वो भी बीजेपी सरकार है। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि आपके ही पार्टी के जो कार्यकर्ता है वहां पे कुछ भी काम कर रहे हैं, जो भी जैसे भी तरीके से वो लोग तबाही मचा रहे हैं, उसके बारे में आपको बिल्कुल ही खबर ना हो? और ऐसा कैसे हो सकता है कि बिना आपके जाने या फिर बिना आपके पार्टी के कार्यकर्ता को जाने ये सब कैसे हो सकती है? एक बार मुझे बता सकते हैं ये चीज, ये चीज भला पॉसिबल भी है? हाँ, जब Manipur पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया रहेगा, वहां के सारे के सारे लोग आपस में ही पूरा मारा पीटा होके पूरा खत्म वत्म कर दिए रहेंगे, और वहां पे जितने भी सारे लोग हैं सब वहां पे जगह वगह छोड़ के भाग गए होंगे, तब वहां पे जो चाइनीज गवर्नमेंट है अगर वो अपना कदम आगे बढ़ाकर Manipur को अपने हाथों में कब्जा करने को चाहेगी और वहां पे अटैक करेगी, तब जाके आपके दिमाग में ये चीज असर पड़ेगा और आप बोलेंगे न्यूज में आके सबके सामने पूरा एकदम नेशनल न्यूज या फिर क्या इंटरनेशनल न्यूज में आके आप लोग बोलेंगे कि भाई मेरे से गलती हो गया, मेरे को उसी टाइम में ही सब कुछ संभाल लेना चाहिए था, तो ये चीज नहीं होती। ये जो चीजें आप लोग बोलेंगे ना, ये तो कभी होने वाली ही नहीं है, क्योंकि हम लोग ये चीज कभी होने ही नहीं देंगे। हम लोग इंडियन हैं और पूरे दिल से इंडियन है, and yes जितने भी सारे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ना, उन सभी को मैं बस एक रिक्वेस्ट करूंगा, केवल 26 जनवरी और अगस्त 15 को ही जाके बस जनगण मन जो हमारा नेशनल एंथम है उसके सामने एकदम सीना तान के खड़े होने से और अपने गालों में, अपने फेस पे, अपने गाड़ी, अपने कार, अपने घर के सामने तिरंगा लगा के मैं इंडियन हूँ, मेरा देश महान है, ये सब चीज़ बोलने से ना हमारा देश बिल्कुल भी नहीं बचने वाला है। हमारा देश को ये जो गवर्नमेंट है और ये जो पॉलिटिकल पार्टी का जो सिस्टम है ना, वो हम सभी लोगों को ना पूरा खा जाएगा एकदम। हमारा जो रूट है ना, वो रूट को ही ये लोग तबाह करना चाहता है। एंड यस, जो ट्राइबल्स लोग हैं ना, उनको एक्चुअली में फर्स्ट ऑनर ऑफ लैंड कहा जाता है। तो प्लीज आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग थोड़ा सभी को सपोर्ट करें। And yes, this time Manipur definitely need our help. आप लोग अगर अपने आप को असली इंडियन, असली ट्राइबल्स और असली आदिवासी समाज के लोग सोचते हैं ना, तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है इस बार प्लीज Manipur को हेल्प करें। वहां के लोगों को पता चलना चाहिए कि वो लोग भी इंडिया का हिस्सा है और हम लोग भी उनको इंडियन ही मानते हैं, ना कि किसी और कंट्री के, ना ही किसी और तरफ से हम लोग मानते हैं। एंड यस, चिकन नेक को काटा जा सकता है कभी भी, इसके ऊपर भी थोड़ा ध्यान दे और अपने देश को बचाए। और अगर दोस्तों आपने इस बार कुछ भी नहीं किया ना, तो ये जो चीज़ें वहां पे हो रही है वो सेम चीज़ें आपके खुद के स्टेट में, आपके खुद के शहर में, इवन आपके घर के आसपास और आपके खुद के घर में भी ये चीज़ हो सकता है। तो please be aware of that. अगर सच में ही कुछ करना चाहते हैं तो help them and spread this message to everyone. Thank you. जय हिंद।